श्री गणेशाय नमः, महालक्ष्मी नमः। Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। करोड़पति लोग हर साल धनतेरस पर सोना चांदी के साथ साथ ये एक चीज़ ज़रूर खरीदते हैं और अपनी तिजोरी में रखते हैं, जिससे माता लक्ष्मी हमेशा उन पर कृपा बरसाती हैं और पूरे साल घर में भरपूर धन आता है। धनतेरस का दिन सबसे बड़ा दिन होता है। धनतेरस से ही दीपावली के दिन प्रारंभ हो जाते हैं। धनत्रयोदशी के दिन यानी धनतेरस के दिन खरीदारी का बड़ा महत्व होता है। इस दिन धनवंतरी भगवान की पूजा की जाती है, माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है और धनतेरस के दिन एक चीज़ घर में ज़रूर लानी चाहिए। वैसे तो धनत्रयोदशी के दिन कई चीज़ों का महत्व होता है। सबसे पहली है हल्दी की गांठ। खरीदारी करते समय हल्दी की गांठ ज़रूर खरीदनी है और हल्दी की गांठ ला कर के माता लक्ष्मी जी के सामने लाल या पीले कपड़े पर रख देनी है। धनतेरस, दीपावली, छठ का त्यौहार आ रहा है। इस दिन लोग माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए बहुत कुछ अपनाते हैं। वही अमीर लोगों के लिए एक चीज़ बेहद ही मायने रखती है, जिससे माता लक्ष्मी जी प्रसन्न हो जाती हैं। ऐसे में अगर हम कहें कि करोड़पति लोग जैसे बड़े-बड़े लोग ये चीज़ लाते हैं और इससे इस पूरे साल उनके घर में पैसा आता है, तो आप भी ये चीज़ ज़रूर लेकर के आएँ। धनत्रयोदशी और दीपावली पर धन की देवी माता लक्ष्मी को प्रसन्न करना बहुत ही ज़रूरी होता है। और धन की देवी माता लक्ष्मी जिसके ऊपर प्रसन्न हो, घर में भरपूर धन आता है, घर में सुख समृद्धि और धन आता है। इसी के साथ घर में कभी भी पैसों की कमी नहीं रहती। दरअसल यदि आप धनतेरस पर सोना चांदी नहीं खरीद सकते तो आप एक छोटी से चम्मच खरीद लें। करोड़पति लोग इतने अमीर होने के बावजूद भी धनतेरस पर एक छोटी चम्मच जरूर खरीदते हैं, लेकिन ध्यान रहे इस चम्मच से आपको खाना नहीं खाना है, बल्कि इसे उठाकर अपनी तिजोरी में रखना है। अगर संभव हो सके तो छोटी सी चांदी की चम्मच बनवा लें और इस पर थोड़ा सा हल्दी का टीका लगाएं। ऐसा करने से आपके घर पर माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी और पूरे साल धन की बरसात होती रहेगी। हमेशा आपके घर में धन की बढ़ोतरी होती रहेगी। करोड़पति लोगों के घर भी इसलिए पूरी साल धन बढ़ता है, क्योंकि वह चांदी की चम्मच ला करके या सादा चम्मच ला करके और चम्मच के ऊपर एक पीली कौड़ी और एक रुपये का सिक्का बांध करके मोली से कपड़े में उसे बांध करके घर की तिजोरी में रखने से हमेशा धन बर-, बरसता रहता है, बरकत होती रहती है और माता लक्ष्मी हमेशा प्रसन्न रहती हैं। तो धनत्रयोदशी पर आप ये चीज़ ज़रूर खरीद करके लाएं। बाकी चीज़ों के साथ साथ में ये चीज़ भी लाएं और इसे आप घर की तिजोरी में रखें। जीवन में कभी भी आपको धन की कमी महसूस नहीं होगी। धनत्रयोदशी पर ज़्यादा से ज़्यादा दीपदान करें और माता लक्ष्मी को प्रसन्न करें। श्री महालक्ष्मी नमः।